Karnataka के एक मंत्री ने गाय को लेकर के एक ऐसा बयान दे दिया जिसकी वजह से विवाद हो गया। यह बयान क्या है इस वीडियो में दिखाऊंगा मैं आपको। नमस्ते, मैं राशिद। Karnataka के पशुपालन मंत्री हैं जिनका नाम है टी वेंकटेश। उन्होंने ये कहकर के विवाद खड़ा कर दिया कि अगर भैंसे और बैल काटे जा सकते हैं तो गाय का वध क्यों नहीं किया जा सकता। मैसूरू में पत्रकारों से बात कर रहे थे टी वेंकटेश। उन्होंने कहा, विचार विमर्श के बाद कर्नाटक पशु वध रोकथाम और पशु संरक्षण अधिनियम को वापस लेने पर उचित एक्शन लिया जाएगा। वेंकटेश बोले, एक फैसला लिया जाएगा जो किसानों की मदद करने वाला होगा। उन्होंने इस मामले में एक एग्जाम्पल दिया। उन्होंने कहा कि वो अपने घर पर तीन से चार गायों का पालन पोषण करते हैं। उन्होंने बताया कि पिछले दिनों गाय में से जब एक मर गई तो हमें उसका अंतिम संस्कार करने में काफी मशक्कत करनी पड़ी। शव को उठाने के लिए पच्चीस लोग आए, लेकिन यह संभव नहीं था। बाद में एक जेसीबी लाई गई और शव को उठाया गया। गौशालाओं के प्रबंधन के लिए धन की बहुत कमी है, लिहाजा अगर भैंसे और बैल काटे जा रहे हैं तो गौ हत्या में यानी गाय के वध में फिर ऐसे ऐसे में दिक्कत क्या, ये टी वेंकटेश का कहना है। टी वेंकटेश ने इतना भर कहा, उसके बाद जितने हिंदुवादी संगठन है वो लाल हो गए। उनका यह कहना है कि Karnataka में सरकार क्या बदली, आपके तो तेवर और कलेवर ही बदल गए, लेकिन गौ हत्या या गौ वध किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। BJP ने दो हज़ार इक्कीस में चूंकि अधिनियम लागू किया था, मवेशी वध रोकथाम अधिनियम, और यह अधिनियम साफ तौर पर मवेशियों के वध पर प्रतिबंध लगाता है। वहीं बीमार और तेरह साल से ज्यादा की उम्र की भैंसों का वध करने की इजाजत दी गई है और यही अधिनियम बदलने की कोशिश है। आपको याद होगा इलेक्शन के वक्त भी इस पर बहुत बड़ा विवाद हुआ था, लेकिन टी वेंकटेश जो Karnataka के पशुपालन मंत्री हैं, उनके बयान के बाद यह विवाद और भी ज्यादा गहरा गया है। नमस्ते।